शाहरुख खान की फ़िल्म dunki ने प्रभास की फ़िल्म Salaar की तुलना में काफ़ी कम ओपनिंग की थी, लेकिन इस वक्त सिनेमाघरों में साउथ की इस फ़िल्म को पछाड़ देती दिख रही है। प्रभास की Salaar से ठीक एक दिन पहले रिलीज़ हुई शाहरुख खान की dunki ने उनतीस दशमलव दो करोड़ रुपए की ओपनिंग की थी। जबकि 25वें दिन रविवार को भी फ़िल्म ने शानदार कलेक्शन किया है। वहीं Salaar की कुल कमाई भले dunki से अधिक रही हो, लेकिन अब शाहरुख खान ने प्रभास को मात दे दी है। वहीं हाल ही में रिलीज़ हुई Hanuman, Merry Christmas, Captain Miller और गुंटूर करम कुछ खास कमाल नहीं दिखा पा रही है। शाहरुख खान ने एक साल में तीन हिट फ़िल्में देने का ज़बरदस्त रिकॉर्ड बना डाला। साल 2023 की शुरुआत ही उन्होंने पठान से की, जिसने एक हज़ार करोड़ से अधिक की कमाई की थी। वहीं उनकी दूसरी फ़िल्म जवान ने भी बम्पर कमाई की और करीब 1100 करोड़ पार कर लिया। वहीं तीसरी फ़िल्म dunki से उम्मीद की जा रही थी कि यह फ़िल्म कमाई का रिकॉर्ड पार कर जाएगी, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। dunki की कमाई कम ज़रूर हुई, लेकिन साल 2023 की शानदार फ़िल्मों में अपनी जगह बनाने में सफल रही है। सैकनिल्क की रिपोर्ट के मुताबिक dunki ने 25 दिनों में 224.32 करोड़ रुपए की कमाई की। इस फ़िल्म ने रविवार को एक दशमलव एक करोड़ रुपए का कलेक्शन किया है। वहीं इस फ़िल्म ने वर्ल्ड वाइड 442 करोड़ का कलेक्शन कर लिया। इस फ़िल्म ने विदेश में अब तक एक सौ तिहत्तर दशमलव पच्चीस करोड़ की कमाई कर ली है। वहीं भारत में फ़िल्म ने अब तक दो सौ अड़सठ दशमलव पचहत्तर करोड़ रुपए का ग्रास कलेक्शन किया है। प्रभास की फ़िल्म Salaar की बात करें तो फ़िल्म ने कुल मिलाकर चार सौ तीन दशमलव पचासी करोड़ रुपए की कमाई की है। प्रशांत नील निर्देशित फ़िल्म ने धुआंधार ओपनिंग की और इसने पहले ही दिन नब्बे दशमलव सात करोड़ की कमाई कर रिकॉर्ड तोड़ डाला। इस फ़िल्म ने चौबीसवें दिन नब्बे लाख रुपए का कलेक्शन किया है। इस फ़िल्म ने वर्ल्ड वाइड सात सौ पंद्रह दशमलव पैंसठ करोड़ रुपए का कलेक्शन किया है।